KCR के साथ जाना था तो क्यों की हार्वर्ड से पढ़ाई। जी हाँ दोस्तों, आपने बिल्कुल सही सुना। मैं हूं पराग महेंद्र, आप देख रहे हैं national chaupal. Bahujan Samaj party Telangana प्रदेश से एक बड़ी खबर निकल कर ये देखा गया कि बहुजन समाज पार्टी के तेलंगाना के प्रदेश अध्यक्ष doctor R S Praveen Kumar, इन्होंने बहुजन समाज पार्टी का दामन छोड़कर बीआरएस पार्टी का दामन थाम लिया है। जब से यह खबर निकल कर आए, सुर्खियों में लगातार चर्चा बनी रही कि आखिर doctor R S Praveen Kumar ने ऐसा क्यों किया, क्या इसके पीछे की बड़ी वजह रही। वजह के आधार पर देखा गया कि बहुजन समाज पार्टी और बीआरएस पार्टी का गठबंधन हुआ। गठबंधन के आधार पर देखा गया कि तेलंगाना की सत्रह लोकसभा सीटों पर पंद्रह सीटों पर KCR ने अपने प्रत्याशी को उतारने का काम किया और उनका यह मानना था कि दो सीटों पर बहुजन समाज पार्टी लड़ेगी। लेकिन देखा यह गया कि तमाम दो सीटों पर, जहां से हैदराबाद की एक सीट और नगर कुरनूल की एक सीट, इन दोनों सीटों पर बहुजन समाज पार्टी खासतौर पर अपनी मजबूत दावेदारी नहीं पेश कर पाएगी, क्योंकि जो कि KCR के माध्यम से दो सीटें दी गई थी, जिसमें नगर कुरनूल की एक सीट थी, जो कि सीट खासतौर पर के KCR के जरिए, बीआरएस पार्टी के जरिए हमेशा से जीती जाती है। और दूसरी सीट की बात करेंगे हैदराबाद की सीट, जिस हैदराबाद की सीट पर एआईएमआईएम के ओवैसी के जरिए लगातार इस सीट को बड़े पैमाने पर मजबूती से जीतने का काम किया जाता है। इसका मतलब साफ है कि यहाँ पर बहुजन समाज पार्टी एक मजबूत दावेदारी पेश नहीं कर पाएगी और जीत कहीं ना कहीं बड़ी मुश्किल हो जाएगी। और देखा यह गया कि बहुजन समाज पार्टी के आलाकमान से यह बताया गया, कहा गया कि अब समय के मुताबिक इस गठबंधन को जारी नहीं रखा जाए। लेकिन आर एस Praveen Kumar ने बीते दिनों जिस तरीके से KCR के साथ में मुलाकात करने का काम किया, जिस मुलाकात में देखा गया कि बहुजन समाज पार्टी के केंद्रीय कोऑर्डिनेटर, बहुजन समाज पार्टी के तमाम वरिष्ठ पदाधिकारी के आर एस Praveen Kumar इनके साथ मौजूद नहीं मिले। और तब से सुर्खियों में बनी रही कि आर एस Praveen Kumar कहीं ना कहीं अब बहुजन समाज पार्टी का दामन छोड़ सकते हैं, बीआरएस पार्टी के KCR के साथ में वो जा सकते हैं। और फिर एक बार ये देखा गया कि तस्वीरें पूरी तरीके साफ हो गई, बहुजन समाज पार्टी का गठबंधन जो बीआरएस पार्टी के साथ हुआ था वो वक्त के मुताबिक टूट गया और बहुजन समाज पार्टी के जो तेलंगाना प्रदेश के प्रदेश अध्यक्ष थे doctor R S Praveen Kumar, इन्होंने बहुजन समाज पार्टी का दामन छोड़कर बीआरएस पार्टी का दामन थाम लिया है। और इसके पीछे की उन्होंने वजह बताई कि बहुजन समाज पार्टी पर, बहन mayawati पर भारतीय जनता पार्टी के जरिए ईडी सीबीआई के माध्यम से दबाव बनाया जा रहा है, जिसके कारण उन्होंने गठबंधन को तोड़ा और ये तमाम चीजें मुझे पसंद नहीं आई, इसलिए मैंने अब बहुजन समाज पार्टी को छोड़ दिया है। और ये देखा गया कि अब उन्होंने अपना नया रास्ता चुन लिया है, बीआरएस पार्टी का दामन थाम लिया है। अब आप इस बात को समझिए कि बीआरएस पार्टी के जो पूर्व मुख्यमंत्री तेलंगाना प्रदेश के KCR, जिनके माध्यम से ये कहा गया कि भारतीय संविधान को बदल देना चाहिए, भारतीय संविधान में समीक्षा होनी चाहिए।
इसके आधार पर जिस तरीके से संविधान विरोधी ये डॉक्टर ये KCR को माना गया, इसी के साथ साथ जब ये बयान सुर्खियों में देखा गया, बड़े पैमाने पर वायरल हुआ, तो KCR को यह डर पैदा हुआ कि कहने कि उनका जो बहुजन वोटर है, जिसमें खासतौर पर दलित वोटर है, वो उनसे छिटक जाएगा। ऐसे में KCR ने 125 फीट की बाबा साहब की मूर्ति बनाने का काम किया, सचिवालय को बाबा साहब का नाम देने का काम किया और तमाम तरीके की राजनीति जो KCR ने की, इन तमाम राजनीति के आधार पर अगर देखा जाए तो doctor R S Praveen Kumar जिस तरीके से बयान देते हुए नजर आ रहे थे, अपने बहुजन समाज पार्टी के जरिए अपनी राजनीति करते हुए नजर आ रहे थे, इनकी पूरी की पूरी राजनीति ये KCR के इसी खिलाफ को थी, इसी तमाम विचारधारा के खिलाफ में देखी गई। लेकिन अब समय के मुताबिक उसी खिलाफत करने वाले आर एस Praveen Kumar ने KCR के साथ में हाथ मिला लिए हैं, जिसको लेकर सोशल मीडिया पर जमकर लोग अनेकों प्रकार से अपनी बातें करते हुए नजर आ रहे हैं, तमाम तरीके से बातें लिख रहे हैं। और इसके मद्देनजर रखते हुए doctor R S Praveen Kumar ने आज अपने ट्विटर हैंडल से एक तस्वीर साझा की, जहां पर doctor R S Praveen Kumar ने जो बातें कही है, जो उन्होंने एक कहीं ना कहीं संदेश देने का, चिन्हित करने का काम किया है, वो बात आपके साथ साझा कर दूं। Doctor R S Praveen Kumar ने तस्वीर साझा की और उन्होंने कहा है कि people will throw stones at you, don't throw them back, collect them all and build an empire. यहां पर एक संदेश देने का काम आर एस Praveen Kumar कर रहे हैं कि तमाम तरीके से खासतौर पर बहुजन समाज पार्टी के कार्यकर्ता, पदाधिकारी आर एस Praveen Kumar को तमाम तरीके की जो बातें लिख रहे हैं, इसको लेकर उनका ये कहना है कि लोग आपको पत्थर आप पर फेंकेंगे, लेकिन उन तमाम पत्थरों को आप फिर एक बार खुद फेंकने का काम न करें, उन तमाम पत्थरों को इकट्ठा करे और अपना एक खुद का साम्राज्य, एक एम्पायर खड़ा करे। ये बात जिस तरीके से doctor R S Praveen Kumar के जरिए की गई और इनके इस बात पर जवाब देते हुए Supreme Court के एडवोकेट नितिन मेश्राम, इन्होंने तमाम बड़ी बातें कही जिसको लेकर सुर्खियां बन गई है। नितिन मेश्राम ने जो कुछ कहा वो तमाम चीजें आपके साथ में मैं साझा करना चाहता हूं। नितिन मेश्राम कह रहे हैं कि जब KCR जैसे घोर संविधान विरोधी की ही पार्टी ज्वाइन करनी थी तो हार्वर्ड से पढ़ाई करके फायदा क्या हुआ? बड़ा सवाल doctor R S Praveen Kumar पर खड़ा करने का काम Supreme Court के एडवोकेट नितिन मेश्राम इनके जरिए किया गया है, जिन्होंने कहा है कि जिस व्यक्ति के जरिए संविधान को लेकर इतनी जबरदस्त टिप्पणी की गई, संविधान को विरोधी जो कहने के KCR को माना गया, जिन्होंने कहा कि भारतीय संविधान में समीक्षा होनी चाहिए, तब्दीली होनी चाहिए, ऐसे व्यक्ति के पार्टी में अगर शामिल होना ही था तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी से इतनी बड़ी पढ़ाई करने का फायदा क्या हुआ। तो ये जो बात doctor R S Praveen Kumar को लेकर Supreme Court के एडवोकेट नीतीश मेश्राम इनके माध्यम से की गई है, ये आप समझ पाएंगे किस तरीके से एक बड़ा सवाल है निशान। और doctor R S Praveen Kumar के लिए गए इस निर्णय पर, कहने के उनकी राजनीतिक परिपक्वता पर जिस तरीके से आकाश आनंद इनके जरिए सवाल खड़े किए गए, उसी प्रकार के सवाल नितिन मेश्राम इनके जरिए भी खड़े करने का काम किया गया है। इससे आप खुद कल्पना कर सकते हैं कि doctor R S Praveen Kumar ने जो कदम उठाया है वो कितना ज्यादा कारगर होगा या फिर कहीं ना कहीं उनको एक महत्वाकांक्षी नेता के तौर पर ही देखा जाएगा, क्योंकि बहुजन समाज पार्टी ने तो उन्हें मुख्यमंत्री का दावेदार तक बीते विधानसभा चुनाव में घोषित कर दिया था। लेकिन अगर वो इस बात को इंतजार करते, कहने के बहुजन समाज पार्टी के साथ इसी तरीके से बरकरार रहते, तो इस पूरे के पूरे दक्षिण भारत की बड़ी जिम्मेदारी उनके कांधों पर आती। इतना ही नहीं तो हो सकता ये भी था कि अगले विधानसभा चुनाव में वो मुख्यमंत्री के एक बहुत मजबूत दावेदार होते, या फिर कहीं ना कहीं बहुजन समाज पार्टी में एक फ्रंट लाइन पर कहने के doctor R S Praveen Kumar को देखा जा सकता था। लेकिन उनके माध्यम से जो कदम उठाया गया है, तमाम राजनीतिक विश्लेषक, बहुजन विचारक ये कहते हुए नजर आ रहे हैं कि doctor R S Praveen Kumar ने KCR की पार्टी बीआरएस में जाने का जो काम किया है वो उनकी एक बड़ी ऐतिहासिक गलती है। अब जिस तरीके से doctor R S Praveen Kumar के ऊपर सवाल निशान खड़े का करने का काम लगातार किया जा रहा है और इसके बदौलत नितिन मेश्राम ने जो उनको Supreme Court के एडवोकेट है, इनके जरिए जो बड़ा सवाल उठाने का काम किया गया, इसको लेकर आपकी क्या राय है, प्रतिक्रिया क्या है, लिखकर हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। बने रहे national chaupal के साथ, मिलते नए वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय भारत।